नमस्कार, मैं आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल पे। Arnab goswami को लेकर के एक बहुत ब्रेकिंग और बड़ी खबर आ चुकी है कि ईडी के सामने जो महाराष्ट्र के पूर्व पुलिस कमिश्नर हैं परमबीर सिंह ने ऐसे ऐसे खुलासे कर दिए हैं जिससे कि अभी पूरी तरीके से महाराष्ट्र की सत्ता गरमाई हुई है। Arnab goswami और रिपब्लिक भारत के जो चीफ एडिटर हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया है और स्टेटमेंट जारी करने के बाद उस स्टेटमेंट में क्या-क्या उन्होंने कही है मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन एक BJP का बहुत बड़ा नेता गिरफ्तार हो चुका है और वो कौन सा बड़ा नेता है जिसकी गिरफ्तारी होने के बाद अब फिर से एक बार सियासत गर्म हो चुकी है। और आपको बताऊं कि गिरफ्तारी किस मामले में हुई है कि उद्धव ठाकरे के बेटे आदित्य ठाकरे पे जिस तरीके से एक बार उनको चिढ़ाने की बात हो रही थी, म्याऊं म्याऊं करने की बात हो रही थी, उसके लिए किस तरीके से कॉन्स्पिरेसी करके BJP के नेता को गिरफ्तार कर दिया गया। लेकिन बात करेंगे उससे पहले आपको बताएं कि Arnab goswami जो कि रिपब्लिक भारत के चीफ एडिटर हैं, उन्होंने पूरे देश और दुनिया की जो इंसाफ की आवाज है उसको उठाया। उन्होंने पूरे देश के लिए उन्होंने लड़ा, अपनी बात को आगे रखी और पूरे देश से जूझ रहे गरीबी, भ्रष्टाचार, बुराई को उन्होंने अपने मीडिया नेटवर्क्स पे उठाया। लेकिन इसी बीच में आपको याद होगा कि एक वक्त ऐसा भी था कि महाराष्ट्र की धरती पे रह करके उन्होंने ऐसे ऐसे मुद्दे उठाए, चाहे वो बॉलीवुड इंडस्ट्री में ड्रग्स को लेकर के हो, चाहे साधुओं की लिंचिंग हो रही थी, इन सारे चीजों को उन्होंने अपने मीडिया नेटवर्क्स पे उठाया, जिस कारण से महाराष्ट्र की सत्ता पूरी तरीके से गड़बड़ा गई। लोगों ने सोचना शुरू कर दिया कि इस रिपब्लिक भारत को किसी तरीके से बंद करवाओ, नहीं तो महाराष्ट्र में पूरी तरीके से जो यहाँ की सत्ताएं चल रही है, जो सदियों से चलती आ रही है, वो कहीं ना कहीं खत्म हो जाएगी। लेकिन जिस तरीके से Arnab goswami ने पूरे देश और दुनिया के सामने सच्चाई को रख दिया, तो ऐसी स्थिति में पूरे महाराष्ट्र में उनके खिलाफ साजिश होने लगी और पूरे लोगों ने उस चैनल को बंद करवाने के लिए राजनीतिक साजिश होनी शुरू हो गई। आखिर ये बात कहां से शुरू हुई है मैं आपको बता रहा हूं। ये सब खुलासा हुआ है और ये R bharat यानी Arnab goswami के स्टेटमेंट में ये सारी चीजें लिखी हुई है। अब क्या लिखा हुआ है इस बात को समझिएगा कि आपको याद है कि परमबीर सिंह पिछले दिनों से सुर्खियों में बने हुए हैं, जो मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर हैं। और आपको यह भी मैं बता दूं कि परमबीर सिंह आए दिन रोज नए नए खुलासे कर रहे हैं, चाहे अनिल देशमुख को लेकर के हो, चाहे सचिन वझे को लेकर के हो। कभी 100 करोड़ के वसूली कांड को वो उस, उस पूरी खुलासे कर रहे हैं, तो कभी सचिन वझे की राजनीतिक साजिश के खुलासे कर रहे हैं। लेकिन अब इसी बीच में ईडी के सामने जब परमबीर सिंह बैठते हैं और वहां पे पूरी तरीके से पूछताछ शुरू हो जाती है, तो यहां पे परमबीर सिंह ने अब ऐसे ऐसे खुलासे करने शुरू कर दिए हैं जिससे कि यह साफ तौर पे पता चलता है कि Arnab goswami के खिलाफ पूरी तरीके से राजनीतिक साजिश हुई है। परमबीर सिंह ने कहा कि एक बार याद होगा आपको कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी परमबीर सिंह ने Trp scam को लेकर के चर्चा करी थी और यह कहा था कि जो R bharat है उसमें पूरी तरीके से टीआरपी स्कैम की गई है और फेक टीआरपी स्कैम पूरी तरीके से की गई है ताकि उनकी टीआरपी बढ़ी जाए और चैनल को स्पॉन्सरशिप ज्यादा से ज्यादा मिले। तो ये सारी साजिश जो है वो पूरी तरीके से राजनीतिक हुई है। ईडी के सामने परमबीर सिंह ने साफ तौर पे यह कह दिया कि सचिन वझे जो महाराष्ट्र के पूर्व होम मिनिस्टर हैं, अनिल देशमुख उनको ब्रीफिंग करते थे, उनके सामने सचिन वझे जाते थे और पूरी तरीके से वहां पे प्लानिंग होती थी। अनिल देशमुख पूरी तरीके से सचिन वझे को सिखाते थे कि किसी तरीके से Arnab goswami के चैनल को बंद करवाओ, Arnab goswami के मुंह को बंद करवाओ, नहीं तो महाराष्ट्र में पूरी तरीके से हमारी सत्ता जो है वो खत्म हो जाएगी। और जिस तरीके से अनिल देशमुख ब्रीफिंग कर रहे थे सचिन वझे को लेकर के, तो आपने देखा कि किस तरीके से सुबह साढ़े छह बजे सचिन वझे पहुंच जाते हैं और Arnab goswami को अरेस्ट कर लेते हैं। और अरेस्ट करने के बाद पूरे देश में क्या हुआ, क्या माहौल बना, ये पूरा देश और दुनिया जानता है। पूरे देश और पूरे घर घर से लोगों ने Arnab goswami के लिए सपोर्ट मांगा, Arnab goswami को पूरी तरीके से रिहा करने की मांग करी। और जिस तरीके से यहां तो पूरी तरीके से साजिश चल रही थी और ये सब साजिश में सारे लोग शामिल थे, अनिल देशमुख, सचिन वझे और परमबीर सिंह जैसे लोग, ये सारे लोग शामिल थे। और उस वक्त तो Arnab goswami ने भी ये बात कही थी, लेकिन ये किसी ने भी भरोसा नहीं किया था। उनको इंटरनली सोर्सेज से पता चल चुका था कि मेरे खिलाफ साजिश पूरी तरीके से हो रही है, ये परमबीर सिंह, सचिन वझे और अनिल देशमुख जैसे लोग हमें फंसाने के लिए पूरी तरीके से प्रोपेगेंडाएं चला रहे हैं। आपको बताऊं कि ईडी के सामने सचिन वझे ने तो एक बार खुद कबूल किया था कि टीआरपी स्कैम करने के लिए, Arnab goswami को फंसाने के लिए पूरी तरीके से अनिल देशमुख की तरफ से हमें सिखाया जा रहा था, हमें पैसों की लालच दी जा रही थी। तो सोच लीजिए ये कैसा है कानून और ये कैसे हैं लोग जो किस तरीके से किसी भी सच्चे आवाज को, राष्ट्र हित के लिए आवाज उठाने वाले को, राष्ट्रवादी आवाज को दबाने के लिए ये सारे लोग कैसे पद का गलत प्रयोग करते हैं। ये बहुत ही शर्म की बात है। ऐसे लोग को घृणात्मक नजर से पूरा देश और दुनिया देख रहा है। अब जो Arnab goswami की तरफ से स्टेटमेंट जाहिर किया गया है, उन्होंने पूरी तरीके से साफ तौर पे कहा कि ये सारे जो बातें हैं वो कानूनी वैधता हैं, मेरे पास सारे ऑन रिकॉर्ड हैं, सबूत हैं और मैं जांच की मांग करता हूं कि ये सारे लोग किस तरीके से हमारे चैनल को बंद करवाने के लिए इतनी बड़ी-बड़ी साजिश कर रहे थे। क्या ऐसे लोगों को भारत देश में रहने का अवसर देना चाहिए? क्या ऐसे लोगों का रास्ता सिर्फ और सिर्फ जेल की काल कोठरी नहीं होनी चाहिए कि भारत के राष्ट्रवादी आवाज को दबाने के लिए ये पद का गलत प्रयोग करते हैं? तो इन सारी चीजों पे जिस तरीके से Arnab goswami ने प्रतिक्रियाएं दी, स्टेटमेंट जारी किया है, इससे तो साफ तौर पे अनिल देशमुख, परमबीर सिंह और सचिन वझे जैसे लोगों की स्थिति पूरी तरीके से खराब हो गई। लेकिन एक और बड़ी और ब्रेकिंग खबर मैं आपको बताने वाला हूं कि भाजपा विधायक नितेश राणे को गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन क्यों गिरफ्तार किया गया है, किस रीजन से गिरफ्तार किया गया है, यह भी आपको मैं बता दूं। सिंधुदुर्ग की अदालत में जब सरेंडर किया नितेश राणे ने, तो सिंधुदुर्ग की अदालत ने यह फैसला सुनाया कि आप जाइए पुलिस की हिरासत में दो दिन रहिए, और नितेश राणे को दो दिन के लिए पुलिस हिरासत में रख दिया गया। और then उसके बाद उनको अभी सबसे बड़ी और ब्रेकिंग खबर मैं आपको बता रहा हूं कि 14 दिन की न्यायिक हिरासत में उनको भेज दिया गया। लेकिन सवाल अभी यह उठता है कि नितेश राणे को क्यों गिरफ्तार किया गया है, पहले यह भी आप समझ लीजिए। एक शिवसेना नेता पे जानलेवा हमला करने का आरोप है नितेश राणे के ऊपर, और ये आरोप की वजह से ही सिंधुदुर्ग अदालत ने इनको गिरफ्तार किया और 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दी। आपको बताऊं कि इसमें 6 लोग जो शामिल थे उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन अब बात यह निकल करके सामने आ रही है कि आखिर नितेश राणे को अचानक क्यों गिरफ्तार किया गया है, किस रीजन से किया गया है, क्या इसके पीछे भी कोई राजनीतिक साजिश है। तो यहां पे आपको बताऊं कि कुछ लोगों की वजह से कुछ लोगों ने ये बातें करी है, सोशल मीडिया पे ही ये बात सामने आ रही है कि आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले आदित्य ठाकरे महाराष्ट्र विधानसभा सत्र के दौरान जब जा रहे थे अंदर, तो कुछ लोग वहां पे बाहर बैठ करके उनको चिढ़ाने का काम करते हैं, जिसमें कि नितेश राणे भी शामिल थे, और म्याऊं म्याऊं कह करके आदित्य ठाकरे यानी महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के बेटे उद्धव ठाकरे के बेटे जो आदित्य ठाकरे हैं उनको म्याऊं म्याऊं करके चिढ़ाया, जिस कारण से अब यहां पे क्या दुश्मनी निकाली जा रही है नितेश राणे को गिरफ्तारी करवा करके। इसके पहले नारायण राणे को भी, जो कि केंद्रीय मंत्री हैं, उनको भी गिरफ्तार करवाया गया। तो ये सारी चीजें क्या आपसी दुश्मनी को एक संकेत देती है। आपको बताऊं कि इसके पहले नितेश राणे जो हैं वो शिवसेना में ही शामिल थे, उनके पिताजी भी, लेकिन जब से शिवसेना को इन्होंने छोड़ करके अपना पार्टी बदला है तब से दोनों के बीच में ताना-तानी विवादें चल रही है। तो इस कारण से इन दोनों के संबंध जो हैं वो अच्छे नहीं दिख रहे हैं। हालांकि इन सारे मुद्दों पे, इन सारे बातों पे आप लोगों की क्या सोच है, आप लोग क्या सोचते हैं इस विषय में अपनी विचार जरूर व्यक्त कीजिएगा। और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और अपना ध्यान रखिएगा। सत्यमेव जयते, जय हिंद।